बेसन की बनाएंगे सब्ज़ी, तो उसके लिए एक मसाला रेडी कर लेंगे प्याज टमाटर वाला। तो उसमें हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, प्याज और टमाटर चॉप करके इसमें डाल देंगे। इसमें टमाटर थोड़ा ज़्यादा डाला है, जैसे दो टमाटर डाले हैं। और उसके बाद इन सब का पेस्ट बना लेंगे। हरी मिर्च मेरे पास एक ही थी तो एक ही का पेस्ट बनाया और बाकी मैं सूखी लाल मिर्च यूज़ करूँगी। फिर उसके बाद ले लेंगे बेसन। बेसन में डालेंगे अजवाइन, थोड़ा सा क्रश कर लेंगे हाथों से। उसके बाद इसमें कुछ बेसिक मसाले ऐड करेंगे, जैसे जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, और इसमें ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करना है। नमक ऐड करके फिर इसको अच्छे से सूखा ही फेंट लेंगे। हल्का हल्का पानी डालकर इसका अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट जैसा बना लेंगे। बहुत सारे लोग इस बेसन में बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च भी डालते हैं, बट मैंने ऐसे ही प्लेन बना रही हूँ, वो भी अच्छा टेस्ट करता है। फिर जब अच्छे से इसको फेंट लेंगे उसके बाद थोड़ा सा हल्का सा पतला हो गया, बट कोई दिक्कत नहीं हुआ। बाद में इसकी कंसिस्टेंसी जो थी वो ठीक ही लग रही थी, ज़्यादा पतला नहीं लग रहा था। तो इस तरीके की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। नॉन स्टिक तवा ले ले, उसके बाद इसमें डालेंगे इस तरीके से बैटर को, जैसे डोसा बनता है उसी तरीके से अच्छे से इसको फैला देंगे पहले, और ऊपर से थोड़ा सा इसके ऊपर ऑयल लगा देंगे ताकि थोड़ा सा नीचे से अच्छे से पके। और उसके बाद इसको पलटना है, पहले देख लेना है अच्छे से निकल रहा है कि नहीं, क्योंकि ये जो नॉनस्टिक था वो मेरा उतना अच्छा नॉनस्टिक नहीं था, तो इसीलिए मैं पहले चाकू से चेक कर रही थी। उसके बाद आराम से इसको इस तरीके से दो तीन बार इसको पलट के ऐसे फोल्ड करना है और उसके बाद इसको पकाना है थोड़ी देर और तवे पे। जब ये थोड़ा देर के लिए और पक जाए, थोड़ा सा इसको मोटा करना है ताकि जब हम पीसेस कट करें तो बेसन के पीसेस समझ आए। तो ये ज़्यादा मोटा नहीं है बट ठीक है। तो इसके बाद दोनों साइड से पका लेंगे और इसको निकाल लेंगे। बाकी सारे भी इसी तरीके से कुक कर लेंगे और इनको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। उसके बाद इसका बनाएंगे मसाला ग्रेवी। तो सबसे पहले ले लेंगे पैन, उसको अच्छे से गर्म कर ले। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा घी भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने डाला सरसों का तेल, जीरा डाला, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डाला और उसके बाद इसको एक दो मिनट के लिए भून लेंगे। और मेरे पास हरी मिर्च नहीं थी तो मैंने दो लाल मिर्च इस तरीके से तोड़ कर डाल दी और तेज़पत्ता भी बाद में थोड़ा सा ऐड किया था, एक तेज़पत्ते को तोड़ कर डाल दिया। उसके बाद इसमें डालेंगे सॉल्ट, जितना ग्रेवी बना रहे हैं उसके अकॉर्डिंग, कम ज़्यादा हो तो बाद में एडजस्ट कर लेंगे। और फिर उसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया था प्याज टमाटर अदरक लहसुन का, उसको डाल देंगे। प्याज टमाटर वाला मसाले को पका लेंगे थोड़ी देर के लिए, पाँच छः मिनट के लिए। तो इसको ढककर पकाएंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। थोड़ा सा जब ये पक जाए फिर उसके बाद बाकी जो मसाले होते हैं बेसिक वाले उसमें वो ऐड कर देंगे। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, वो कश्मीरी लाल मिर्च था और एक ये तीखा लाल मिर्च था, और जीरा पाउडर और धनिया पाउडर। और उसके बाद और कोई मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे से मसालों को मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इन सबको अच्छे से पकाएंगे कुछ देर के लिए, पाँच छः मिनट के लिए इसको भी पकाएंगे ढककर। और इसमें आलू भी डालेंगे, तो आलू ऑलरेडी बॉईल करके रख लिया था तो उसको छोटे छोटे टुकड़ों में पीसेस में कट कर लिया है। जब मसाला थोड़ा सा अच्छे से पक गया उसके बाद इसमें आलू डाल दिया और आलू डालने के बाद फिर मसालों को और पकाना है। दो तीन आलू ऐसे ही, दो तीन जो टुकड़े थे आलू के उसको ऐसे ही मैश कर लिया ताकि जो ग्रेवी वो थोड़ी सी थिक हो।
और पानी पानी जैसा ना हो। तो इसको भी पाँच सात मिनट के लिए अच्छे से पकाएँगे ताकि जो मसाला अगर कच्चा रह गया हो तो वो भी अच्छे से पक जाए। और आलू थोड़ा पूरा कम्प्लीटली बॉइल्ड नहीं था, थोड़ा सा कच्चा था तो वो भी उसके साथ पक गया। फिर उसके बाद इसमें हल्का सा पानी डालकर और पका लिया और उसके बाद ऊपर से डाल देंगे पानी। एक दो कप पानी इसमें डालेंगे, ऐड करेंगे और फिर उसके बाद जब ग्रेवी थोड़ी सी उबल जाए, फिर जो हमने बेसन के पीसेस कट किए थे उसको इसमें डाल देंगे। तो बेसन होता है तो वो थोड़ा ग्रेवी को अब्जॉर्ब कर लेता है, तो इसी के लिए थोड़ा पानी इसमें ज़्यादा ऐड करें और एक दो बॉयल आने पे उसके बाद इसको हम बंद कर देंगे। ऊपर से डालेंगे धनिए के पत्ते, अच्छे से ग्रेवी में इसको मिक्स कर लेंगे। दो तीन मिनट के लिए इसको पकाएंगे। पानी कम लग रहा है तो ऐड पहले ही कर लें, उसके बाद इसको पका लें, ज़्यादा देर नहीं पकाना है। ऊपर से धनिए के पत्ते डालें और आप इसको रोटी दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। चावल के साथ खाना है तो थोड़ा सा ग्रेवी और रखेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है बेसन का सब्ज़ी। पसंद आई हो रेसिपी तो लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।